वाराणसी में दो दिन खेली जाएगी होली, वेदाचार्य ने बताया कारण, शास्त्र से हटकर है काशी की परंपरा। आइए आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं खुशबू वर्मा, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY। वाराणसी शहर में होलिका दहन के दूसरे दिन चौसठी देवी की यात्रा की परंपरा होने के कारण शहरी क्षेत्र में होली का त्यौहार 7 मार्च को मनाने की तैयारी चल रही है। वहीं कुछ हिस्सों में 7 मार्च की शाम को होलिका दहन की तैयारी चल रही है। वाराणसी में इस वर्ष होली मनाए जाने को लेकर लोगों में भ्रम की स्थिति बनी हुई है। विद्वान banaras में कब होली मनाएगी इसको लेकर अलग-अलग तर्क दे रहे हैं। होली की तारीख पर भ्रम के बीच वाराणसी में दो दिन रंगों का त्यौहार मनाया जाएगा। कहीं रंग तो कहीं फूलों की होगी होली। दोनों दिन विविध आयोजन भी होंगे। शहर के कुछ हिस्सों में जहां 6 मार्च की मध्य रात्रि के बाद होलिका दहन की तैयारी है, वहीं कुछ हिस्सों में 7 मार्च की शाम को होलिका दहन की तैयारी चल रही है। वरुणा पार इलाके में अधिकांश जगहों पर 7 मार्च की शाम को गोधूली बेला में होलिका दहन किया जाएगा। वाराणसी के आसपास के ग्रामीण इलाकों में भी 7 मार्च की शाम को होलिका दहन होगा और 8 मार्च को होली मनाई जाएगी। वाराणसी में होलिका दहन के दूसरे दिन चौसठी देवी की यात्रा की परंपरा होने के कारण शहरी क्षेत्र में होली का त्यौहार 7 मार्च को मनाने की तैयारी चल रही है। उदयातिथि में ज्येष्ठ कृष्ण प्रतिपदा का मान 8 मार्च को होने के कारण शहर को छोड़कर आसपास के गांव और वरुणा पार के इलाके में होली का त्यौहार मनाया जाएगा। बीएचयू के ज्योतिषी विभाग के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर विनय पांडे ने बताया कि फाल्गुन शुक्ल पूर्णिमा 6 मार्च की शाम को चार बजकर अठारह मिनट से लगेगी और 7 मार्च की शाम को साढ़े पाँच बजे समाप्त हो रही है। ऐसे में प्रदोष काल व्यापिनी पूर्णिमा में होलिका दहन 6 मार्च को किया जाएगा। पूर्णिमा के साथ भद्र होने के कारण भद्रा के पुष्पकाल में होलिका दहन का मुहूर्त रात्रि में साढ़े बारह बजे से डेढ़ बजे तक मिलेगा। पूर्णिमा 7 मार्च को समाप्त होने के बाद चैत्र कृष्ण प्रतिपदा शाम को शुरू हो रही है, लेकिन होली उदय तिथि में मनाने का शास्त्रीय विधान है। ऐसे में 8 मार्च को होली मनाई जाएगी। प्रोफेसर विनय पांडे का कहना है कि वाराणसी की बात करें तो यहाँ में होली के लिए अलग-अलग परंपरा है। काशी में जिस रात को होलिका दहन होती है उसके अगले दिन चाहे प्रतिपदा हो चाहे पूर्णिमा हो, होली मनाई जाएगी। यहाँ ऐसी परंपरा है जो शास्त्र से हटकर है। होलिका दहन के दूसरे दिन काशी वासी चौसठी देवी योगिनी की यात्रा निकलते हैं। जब होली जलाकर यात्रा के लिए निकलते हैं तो अबीर, गुलाल और रंग खेलते हुए निकलते हैं। चौसठी देवी केवल काशी में ही विराजती है, इसलिए इस परंपरा का पालन भी काशीवासी ही करते हैं। ऐसे में केवल काशी में होली 7 मार्च को और अन्य जगहों पर 8 मार्च को मनाई जाएगी। 7 मार्च की शाम को होगी होली का दहन। काशी विद्वान कर्मकांड परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष आचार्य अशोक द्विवेदी ने बताया कि 7 मार्च को पूर्णिमा का मान शाम को साढ़े पाँच बजे तक है और सूर्यास्त पाँच बज के उनचास मिनट में होंगे। ऐसे में पूर्णिमा के बाद उनचास घटी और अड़तीस पल का सूर्यास्त मिल रहा है। ऐसे में सात की शाम को भद्र और अंत पूर्णिमा का अंत और सूर्यास्त भी मिल रहा है। ऐसे में काशी की जनता सात मार्च की गोधूलि बेला में होली का दहन करके 8 मार्च को होली मनाई जाएगी। 7 मार्च को शाम को हुताशनी की जन्म जयंती और भगवान चैतन्य प्रभु का जन्मोत्सव भी मनाया जाएगा। 7 मार्च को भद्र और समापन होने के बाद गोधूलि बेला में होली का दहन हो। ज्योतिषाचार्य पंडित विमल जैन ने बताया कि 6 मार्च को भद्र शाम चार बज के अठारह मिनट से अर्धरात्रि के पश्चात पाँच बज के पंद्रह मिनट तक रहेगी। भद्र पुष्प की शुरुआत साढ़े बारह बजे से होगी और स्नान, दान और व्रत का पर्व फाल्गुनी पूर्णिमा 7 मार्च को मनाई जाएगी। जिलाधिकारी एस राजलिंगम ने शराब की दुकानों की बंदी के लिए नए सिरे से आदेश जारी किए हैं। इसमें शहरी इलाके में 7 मार्च और देहात में क्षेत्र में 8 मार्च को पूरे दिन शराब की दुकानें बंद रहेगी। डीएम की ओर से जारी आदेश के अनुसार काशी और वरुणा जोन, चौबेपुर और चोलापुर थाना छोड़कर क्षेत्र की सभी दुकानें 7 मार्च को पूरे दिन बंद रहेगी। अगले दिन 8 मार्च को गोमती जोन और वरुणा जोन के चौबेपुर और चोलापुर थाना क्षेत्र की दुकानें भी बंद रहेगी। तो इस तरीके से वाराणसी में होली मनाई जाती है। आप कैसे मनाते हैं, आप भी कमेंट करके आप इस चैनल में बता सकते हैं।